हलो फैमिली गुड मॉर्णिंग एंड वल्कम बेक टू मैं चैनल फैमिली आज है संडे और अभी सुबा का 9 बजा राज का व्लोग मैं अभी से स्टार्ट कर रही हूँ और आज जैसे कि संडे तो सुबा में टीसान तो छुट्टी था तो आज थोड़ा से लेट से उठी हू आज वजे मस्त सोके उठी हो और सुबा उठके एक बहुत ही अच्छा चीज दिखने को मिला है ममी अभी वह बना रही है तो चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ क्या है वह चीज तो यह देखिए फैमिली ममी अभी बना रही है मंचली और आज घर में बनने वाला है द तो यह देखिए फैमिली कितना बड़ा साइज है देखिए यह देखिए इसमें 300 ग्राम है मचली और 300 ग्राम का 100 रुपया लिया मतलब इसका दाम भी बहुत जादा है और खाने में भी बहुत ही मस्त लगता है तो चलिए फैमिली अभी नास्ता कर लेते है यहां पे चाय लेके तो पुरा जग्रा चल रहा है मम्मी का प्यासा का तो में भी अपना हिस्सा का ले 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 तीनों तो फिर खतम हो जाएगा तो अभी देखिए मैं नास्ता में खाने वाली हूं मूरी साथ में थोड़ा सा चाय और मेरा काप का चाय देखिए फैमिली कितना सा है मतलब क कितना जादा है रanting ओर ममी लोग देखिए कितना कम कम लीए मुझे डीकि कितना जादा दिए है तो चल ये मैं हम लोको दिखाती हूं यह देखिए यह मं मी का ग्लास पे चाय और में दिखारी हूं रुकी है और उधर देखिए कटोरी में लेके कह रही है उदर तो प्यासा तो अलगी है, मतलब हो पुछा एक ग्लास लेके पीती है, बस मुझे कम-कम मिल डीक, और स्थेख। फैवली में लोग देखे कितना ज्याद़ चाय!」 कि बरबाध कर दिए है, मैमी भोल रही है, नीचे होके मतलब उसको पी न के लिए पोल रही है, तो देखिए फैमिली इधर मम्मी चावल बना दी है और यहां पर थोड़ा सा देखिए भेंडी फ्राइ भी कर दी है अब मेरी बारी है पॉटल चिंग्री बनाने का तो इसलिए देखिए पहले मैं चिंग्री मचली को फ्राइ कर लूँगी तो कडाय में देखिए तेल भी द कर ली हूं आधा मैं अभी फ्राइ कर रही हूं और अधा देखिए बच्चा हुआ है तो यह हो जाने के बाद आधा फ्राइ करेंगे और इधर अभी देखिए ममी रामु सब के लिए खाना बना रही है मतलब उलो सब पोड़ा खाते है ना पोड़ा कब क्या बोलते हिंदी अधा मुझे नहीं पताु यह दखिए। यह काते हैं वगड़ा पानीदे के मतले वाश्चे से मिक्स कर देना पड़ता है तो यह रिखाया है है मतलब ऑचले मजदी को जादा मिज़ी वाइन टीञियों थोड़ा थोड़ा ही की हूं नहीं तो फिर बाद में हाड वह जाता और कुछ नहीं पका नहीं तो दूसरा दिन तो फिर रोटी बागेर भी ममी पका लेती है इसलिए मैं अभी देखी गैस में लेकर आ गई तो यह देखे फैमिली बाखी सबजी भी फ्राइब हो चुका है चलिए मसाला बना लेते हैं यहां पर देखे फरवल फ्राइब की थी जूरा काला लेकर रूगा ख्या लेकर हो जूकि तुका शूख यहां पर ढम कलमी है एक मजई तो वेल्म nih ने चलिए लूट हूँ पोड़ा मसाला बरेलिए भी दरब पेस्ट पेस्ट लसन पेस्ट जीराका पेस्ट कीमत शुक ठावार्ल ममी में कार्च्छ नहीं दई मैं ममई सूखा में पीस के दिए है, थोड़ा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा काफेमेकर रेटे जी लिए अब टमाटा थोड़ा से नमक देखे अच्छे से मसालों को पका लेंगे अब देदेंगे स्वादनुसर नम्म और मसाले के साथ अच्छी से पकालेंगे उसके बात्पी पाणी दे जलिए तो फेमली खाना पकाते पकाते पुरा मेरा हालत खड़ाप हो गयाएगी इतना ज़्यादा गड़ी है ना क्या ही बताए देखिए पुरा पसीना पसीना हो गई हूँ मैं और बहुत यह पाणी में प्यास लग गया था तो इसलिए में वारेस तो पाणी पी रही हो अभी इतना में ही हम लोग के ऐसे हालत हो जा रहा है तो ममी लोग कैसे करती होगे डेली डेली और हम लोग तो ऐसे ही सौक से खाना पकाते है एक दो दिन उसमें हम لोग का हालत पुरा खड़ाप हो जा रहा है तो देखिए फैमिली सबजी अल्मोस्ट बन गया है लेकिन इसका इतना जोल ने रखेंगे ये फुरा ग्रेवी ग्रेवी होता है और थोड़ी देव बॉल हो जाने के बाद ये बन जाएगा और ममी तो अब इसी कॉंप्लिमेंट दे दी है पुरा मर्तन जाय सा स्मेल आ रहा है अब पता नी खाने में कैसा लगेगा और इसमें इसका टेस्ट इंहांस करने के लिए थोड़ा सा सक्कड भी दे देंगे और इधर थोड़ा सा भाजा मसाला बनाएंगे इसमें देखिए थ छोटा सा देखिए दाडसी नी एक लॉंग और एक इलाइसी दे दी हूँ अब थोड़ा सा टमाटल का मीठा चार्णी बना लूंगी फैमिली और थोड़ा सा पापार भी फ्राइ कर लूंगी तो फैमिली खाना तो बन गया है मम्य भी खाना निकाल भी supports this लेकिंड प्रॉबल्म हो गया है खाना गया होत टेश्टी भना है वह बहुत है धुझा रा रहा यासका आप लोगको बताइखि आधना पर में तो और कीचिन की उसप्र में जो ओंफ हुआ सा अम लोग आ थी तो अधना फोसमीयर क दूबना रहे थी तो में बन धूबर का अधना धया है उन स्मेल और वो तो गोबर में स्मेल जा रहा है तो बहुत यह अजीब लग रहा है पता नहीं अब खाते वक्त मेरा क्या होगा तो देखिए फैमिली में खाना खाना बैट चुकी हूं यहां पर दीके चावल यह है भेंडी भूरिया जो ममी बनाई थी यह मेरा सबजी जो में गोबर का स्मेल सूंगते हुए बनाई और यहां पर दीके पापर और यह चटनी तो चलिए अब ट्राइक करके देखते हैं कैसा लग रहा है ममी तो तारिफ कर दी है बहुत ही अच्छा बना है ममी खाना भी खा रही है और इतना बड़ा बड़ा चिंग्री मचली फैमिली में क्या ही में लिखना है महीं तब से बोल रही है कि प्रम मटन जैसा में सब्सक्राइब वहां हे लगा मैं तो सोची थी मिन पाऊँ लेकिन सब्सक्राइब बहुत अच्छा लग रहे तो चलिए भूख भूख भी लगा तो मैं खाना खाली तो प्र आप लोग से बात करती हम मुझे तो यह नए बात नहीं है मतलब ऐसी मेरे घर में गोबर यूज करते हैं तो इसका आधत है मतलब बोमेटिंग और लूज मोसन टाइप हो गया था और मेरे गाह में अलमुस्ट सबका यह प्रॉब्लेम चल रहा है फिलाल बहुत जन तो थीक हो गया है तो यह ठंगरम के मौसम के वरसे साथ यह हो रहा था तो मेरा भी हो गया था तो में डॉक्टर दिखाए फिलाल तो म इसके वज़से साथ गोबर का स्मेल मेरे से सयन नहीं हुआ और आप लोगको तो मैं कैमेरा में दिखाए कि में खाना खा रही थी अच्छा लगए यह भी में बोली सच में अच्छा लग़ा था सबजी लेकिन कैमेरा जैसे में बंद की में पूरा खाना कंपीर नहीं कर पा पूरा वोमेटिंग टाइप हो रहा था अंदर से तो इसले तब यह थोड़ा सा ख़ाब हो गया तरह इसले में सो गई थी अवी फिलार में नहीं कोट कि उछी नहीं खाई हूं जो थोड़ा सखा थी दोपैर में हम हुसी खाई हूं बस और अभी में फल लते आया हूं तो फल ही खालूंगी अभी तो यह दिखिए में थोड़ा सा नार लेते हुए आई हूँ मतला वह भी आधा क्योंकि फल खाना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है अब घर में तो चावली है मुरी है तो क्या ही खाऊ तो इसलिए में थोड़ा सा नार खा लेती हू और इसे एपल भी है लेकिन एपल तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है यह जो भी थोड़ा बहुत अच्छा लगता है एपल मुझे बिल्कुल भी पसंब नहीं है तो फैमिली अभी रात का सड़े नाव बजयर अभी में आ गए हूं कीचेन में ओमलेट बनाने क्योंकि मम्मी तो रोटी बना दी है और दो पहर का जो सबजी था उसी सबजी से मम्मी और प्यासा खाना खा भी ली है लेकिन में अभी तक नहीं खाई हूं और पापा अभी कीचे शबड़्य कीचे आज पापा का काम था तो इसलिए लेड़ भी हो गया था तो इसलिए हमर पापा धिडिल करने वाले है तो अभी में ओमलेट बना रही हूं ची में घाना खाऊंगी दो पार का सबजी में फ्रिल खूल भी चूना नहीं जाती हूं कूँकि दो पैर म में मेरा खाना ही नहीं हुआ है मैं थोड़ा सा खाई थी तो भूग भी लग दिया तो इसलिए में अभी जारी हूं आये अमलेट गारेWhen जारी भandाते लिए मम्मी बासी तो इसने दला अभी बोर्ती अला में उarnya कर ले और में करतिआ कि खाना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है लेकिन आज इतना ही बूड़ी किसमत है मैं क्या ही बता हूँ आज गढ़ में तो मिर्च है ही नहीं तो इसलिए मैं मिर्च भी नहीं डाली आज और यह सब को इग्नोर करिएगा फैमिली कि मम्मी रोटी बनाए जैसे कि मैं बताई हूँ न तो इसलिए रोटी का मतलब आटा यहां पे गिला है तो इसलिए ऐसा ऐसा दीखना है तो यह तब सुबा में ही साफ होने वाला है मम्मी कड़ीगी अब मेरा होने वाला है टेट इस कि पूरा पर जाएगा तो इसलिए टेट पर जाएगा ज़ा दूसरा साइट पर जाएगा तक दुतार लेंगें तो फैमिली ते अंडा भूजया का साथ रोटी बहुत ही अच्छा लगता है सोचिए पापा दे के उदर कॉमेंट कर रहे हैं तो सोचिए सुबा में इतना ज्यादा में साइटी चिंग्डी मचली खाने के लिए सब तो मैरा पाणी में चला गया, कुछ तो मैं खाने पाई अब खाने को मन भी नहीं कर रहा है तो चली by family में खाना खारी थी हूं